हरियाना आज के कारकरम में फिर आपके साथ आज की मुलाकात जैसा हम जानते हैं कि करोना का ये विशह ये महमारी देश और दुनिया में बढ़ रही है मुझे इस बात का संतोष है कि हरियाना में हमने इसको आगे बढ़ने से एक परकार से रोका है हमें रोकने में सफलता मिल रही है पूरू में घटना हुई कि मरकज के जो तबली की लोग थे उनके कारण से हमारे हाँ संख्या बढ़ी वो संख्या न बढ़ती तो आज हम बहुत अच्छी सितिमे होते आज हमारे हाँ 308 टोटल केसिज है जो चार मार्च से इस समय तक के लिए 224 लोग इसमें से रिकवर हो गए है इसकी प्रतिशत 72.72 प्रतिशत है जो देश के सभी प्रांतों में केरल को छोड़ करके सरवाधिक है हमारे हाँ डबलिंग रेट भी 21 दिन का है जो केंद्रियस तरके उपर 8 दिन का ये डबलिंग रेट है तो हमारे आग गती एक परकार की बहुत हमने सामाने बलके सामाने से भी कम आगे कोरोना की बिमारी का जो फैलने का गती है उसको रोका हुआ है एक्टिव केस मातरी कैसी हैं तीर बंधों की मृत्य होई है जिसका में दुख है ये जो फैटलिटी रेट है ये भी एक परसंट से कम हो गया है ये सब और अच्छे पेक्षाम करते हैं परंतों एक नया तथ्य वो भी सामने आया है कि प्रदेश का साथ लगता हमारा राजधनी प्रदेश दिल्ली वहाँ संख्या एक प्रकार से बढ़ रही है और उनकी गती बहुत तेज है दिल्ली आने जाने वाले लोग हरियाना से बहुत बड़ी संख्या में चार जिले हमारे साथ लगते हैं सोनिपत है जजजर है गुरुगराम है फृरिदाबाद है ध्यान में आया कि पिछले छे दिन में इन जिलों के अंदर 28 केस ऐसे आ गए है जो दिल्ली के करमचारी अत्वा उनके परिवार के लोग या उनके मिलने जुलने वाई लोग एक बड़ी संख्या जुड़ गई है जिसका हमको बहुत सावधानी पूर्वक मुकाबला भी कर करना है हमने कठोर निर्णे लिया है कि दिल्ली के साथ अपने इतने बॉर्डर हैं उनके उपर सकती की जाए और यह सकती बॉर्डर इसलिए करनी पड़ रही है कि हम न करें तो वास्तों में जुमारा उद्देश है वह उद्देश है कि करोना को आगे बढ़ने से रोका ज करेंगी आत्म सुरक्षा की नाते से हम कोरना को दिल्ली से हरियना में किसी भी कारण से किसी प्रकार से नहीं गुशने देंगे हमने जितने लोगों का आवागवन है उसको रुखवा दिया है केवल ऐसी सेवा है जो बहुत अशंशल है अर्था सब्जी जैसी चीज दूद नब बने करमचारी अगर उनकी डूटी दिल्ली में है दिली रह सकते हैं अत्वा घर आकर छुटी लेकर घर में होन कॉरेंटाइन रह सकते हैं बाकी भी सब वस्ताएं ऐसी की गई है तो भी हमने अपने डिप्टी कमिशनर्स को इस प्रकार के अधिकार दिये हैं कि वो को बहुत ऐसा अनिवार है यदि कोई आवा गमन का मामला होगा तो उसी को वो करेंगे वरना ये जो इन्फेक्शन है इसको हम हर्याना में नहीं बढ़ने देंगे ये हमारा संकल्प है हमने निश्य रूप से जैसा कहा जाता है कि प्रिकॉशन इस बेटर दन क्योर अर्थात ह हम इस सावधानी को बढ़ते हैंगे प्रिकॉशन लेना बहुत जरूरी है इस प्रिकॉशन के आधार के ओपर ही हम इन चीजों को आगे बढ़ाएंगे मित्रो ये सब करते हुए बहुत से ऐसे रेस्ट्रिक्शन हमने लगाई है कहते हैं कड़वी दवा वो बिमारी को ठीक करने के लिए आफशक होती है इस कड़वी दवा के कारण से हमें जो तकलीफ हो रही है उस तकलीफ को हम लोगों को सैन करना पड़ेगा और इस क्रॉस बॉर्डर मॉमेंट को हमको रोकना पड़ेगा अब ऐसा ही एक विशह करमचारी यूनियंस हमने कल ही प्रदेश की सभी प्रमुक करमचारी यूनियंस को बुलाया था उन से बुलाकर के बाच्चित की चूँके प्रदेश में आखिर जो विवस्ताएं हैं वो करमचारीयों के आधार पर हम आगे बढ़ा रहे हैं और मुझे प्रसंदता है इस बात की मैं बढ़ाई देता हूं अपने सब करमचा का पालन कराने में लगे हुए हैं घरगर जाकर के समझाने का काम चाया हमारी आशा वरकर्स हैं आंगनवाडी बहने हैं वो सब जाकर के कर रही हैं जन जागन का काम करने से ही लोगों में लगता है कि हां हमारा परशाशन सयोग कर रहा है हमने इन करमचारी यूनियंस के साथ खड़े हैं क्योंकि इस अंकट अपन्याब में एक बहुत ही ऐसा विशह है जो पहले कभी किसे ने देखा नहीं ऐसे अवसर पर हमारा ह्रियाना का पूरा परिवार सब मिलकर के इसको जड़ से उखाड फैकने के लिए प्रतिवद्ध है करमचारी उसमें अग्रणी है साथ ही करमचारी जो यूनियन्स बंदू थे उनसे बाच्चित हुई कि हम लोगों को आखिर कुछ ना कुछ आर्थिक अपनी जो गतिविदियां हैं उसको भी बढ़ाना चाहिए प्रधार मंत्री जे ने भी आवान किया था कि 20 अपरेल को हमको अपनी गतिविदियां ये बढ़ानी है और गतिविदियों को बढ़ाने के लिए जितने भी छूट हमने पहले दी थी उस छूट को और थोड़ा बढ़ाने का भी काम हम लोग कर रहे हैं तो उस छूट को करमचारी जो है उसमें बाह पां काम कर रहे हैं मज़दूर उसमें काम कर रहे हैं ऐसे ही जो उद्योग हैं उनको भी MHA की गाइडलाइज ग्रह बढ़ाब बन्तराले की जो दिशान देश है उनके अनुरूप खोलने का काम हमने किया है और हमारा एक अनुमान है एक आंकड लिकारी, वो 20 अपरेल के बाद काम में लग गए हैं, लेकिन कल से ही इसका जो तीसरा फेज है, इसको भी हमने शुरू करने के लिए कह दिया है, इसमें पुरे प्रदेश को दो हिस्सों में बाटा है, एक 15 जिले वो हैं जा करोना का प्रभाव कम हैं, 7 जिले ऐसे हैं जिन में करोना का प्रुभाव पिछले महीने में अपरेल के महीने में वो ज़्यादा बढ़ करके दिखा है इन साथ जिलों में गुरुगराम, फृरिदाबाद और इसके साथ पलवल नू जिला, सोनीपत पानीपत और पंचकुला ऐसी साथ जिले हैं तो इन साथ जिलों में हम योजना अपनी ब्लॉग कत्वा टाउन के साथ से बनाएंगे शेश पंदरा जिलों में पूरे जिले के साथ से ही हम उस योजना को सारे को रखेंगे सबसे पहले इसके अंदर सोशल डिस्टेंसिंग इसका पुरा ध्यान रखा गया है और सोशल डिस्टेंसिंग के नाते से जितने भी इन सीटू द्योग है अतात करमचारी उद्योग के स्थान पर उसी परिसर में रहते हैं दिन रात वहीं काम भी वहीं करते हैं रहने का सान भी उनका वहीं है वहाँ सभी करमचारीों को कारे करने की छूट होगी उसके अंदर सब लोग काम करेंगे शेश आईटी क्षेतर के अंदर 33 परिशत यह हमने 33 परिश की छूट उनको दी है कि 33 परिशत करमचारीों के साथ अपना उद्योग चलाएं शेश अन्य 50 परिशत की छूट के साथ यह लोग अपना काम कर सकते हैं चाहे वो सभी जिले 15 जिलों के अंदर बात करें या जो 7 जिले हैं उसमें ब्लॉक के इसाब से उन ब्लॉक्स में छूट दी गई है जहां 10 या इससे कम करोना के जो पेशेंट्स हैं जो पोजिटिव हैं उनकी संख्या रही हो जहां 10 या इससे अधिक पिछले मेने में संख्या रही है वहाँ पर थोड़ा सा सकती इसलिए बतनी पड़ेगी ताके करोना कावा फैलाव नहो वहाँ जो हमारे कंटेनमेंट जोन है कंटेनमेंट जोन में तो कोई गतिविदी चालू नहीं होगी लेकर बाखी जगा पर गतिविदियां ये चालू होगी दुकाने भी शहरों में मुहले की दुकाने और जहां कहीं केवल अकेली दुकान है ऐसे स्थान पर जो मार्किट का हिस्सा नहीं है इन दुकानों को छोट दी गई है गाओं में सभी दुकानों को छोटी बड़ी सब दुकानों को खूल दिया गया है ये भी सब जो भी हमारी ग्रह मंत्राले की गाइडलाइन्स हैं उसके हिसाब से हमने सब कुछ किया है एक जानकरी और मैं देना चाहूंगा कि जो उद्योग सोशल डिस्टेंसिंग के कारण से अपने कम मजदूरों से काम चलाने के लिए आगे आएंगे अर्थात 50 परिशद की जो संख्या उनको बताई गई है उसी से अपना उद्योग चलाएंगे वहाँ उनके वर्किंग अवर्स में उनको छूट दी गई है कि वो आठ घंटे की बजाए बारा घंटे तक भी उन मजदूरों से काम ले सकते हैं लेकिन ये जो धारा 69 है 59 ये जो एक्ट है हमारा कारखाना धिनियम 1948 इसकी धारा 69 के अनुसार उन सब को अत्रिक चार घंटों का जो वेतन है अर्थात और टाइम का वेतन ये डबल देना होगा और उन इस नाते से एक करमचारी से बारा घंटे तक भी काम करने की सहमती उन लोग बना सकते हैं ये भी एक छूट उनको दी गई है मित्रोशी प्रकार उसरा चरण है उद्योग खोलने का उसके अंदर अधिक से अधिक खोले जाएंगे उद्योग इसके बाद जहां कहीं करोना के केसे ज्यादा हैं वो तीसरे चरण में तीन वही के बाद उनको और छूट दी जाएगी उस समय तक हमारी सब गती इस प्रकार की ध्याद में आएगी किस गती से हम कोरोना से लड़ाई लड़ रहे हैं और कोरोना को हम रोक पा रहे हैं तो निश्य रूप से इसको हम खोलेंगे विशह है प्रवासी मजदूर प्रवासी मजदूर हमारे हरियाना में भी बहुत बड़ी संख्या के अंदर उद्योग में लगे हुए थे खितों में काम कर रहे थे अचानक इनको जब एक विशह लोकडाउन का आया तो घर जाने के लिए इन्होंने अपनी तयारी की लेकिन चोके सोशल डिसेंसिंग के कारण से इनका एक साथ घर जाना संभव नहीं था हमने इनके लिए माइगरेंट केंप्स बनाए और उन माइगरेंट केंप्स में लगबख साड़े पंदरा हजार मज़़ूरों को बीस बाइस दिन वहां रहने के लिए करमचारियों ने वहां पर संस्थाओं ने सब लोग ने सयोग किया और इसके बाद एक क्वारंटाइन का फिरिड़ पुरा होने के बाद परस्पर प्रदेशों में जो भी ऐसे लोग रुके थे उन्होंने अपने अपने घर जाने के लिए जब इनताम हमने किये तो घर जाने लगे हैं और उन पंद्रा दिनों के अंदर हरियना में हमने कम से कम ऐसे जितने प्रवासी मजदूर थे उन भाईयों को कोई तकलिफ नहीं होने दी बलके सेवा भाव से उनका जब सेवा की गई और जाने लगे तो भावनात्मक तरीके के भी द्रश्य ध्यान में आये कि जब उस केम्प को छोड़कर के जा रहे थे तो जाते समय ऐसा भी ध्यान में आया कि वहां के करमचारियों के पैर तक उनने चुए और जब उनसे पूछा ऐसा क्यों तो उनने का कि हमें परिवार के अंदर भी जितनी सिवा भावर जितना हमको प्रेम सने प्यार मिलता है उससे जदा प्यार हमको मिला है और एक परिवार से जैसे बिछड़ना होता है इस परिवार के बिछड़ने का उनका जो एक दिर्श्य द्याधान में आ रहा है ये सब मजदूर हमको इनको मजदूर कहते हैं ऐसा नहीं है हमारी परदेश की एक परकार की मजबूती के ये अंग है और इस मजबूती को लाने के लिए हर्याणा में जो उन्हेंने काम किया आगे दुबारा से फिर वो काम करने आएं ऐसे हमारी इच्छा है किनी कारणों से अपने परदेशों में भी काम करते हैं तो उनका सब का 15-20-20 वर्षों से जो यहां काम करके गए हैं हर्याणा के निर्मान में उन्हेंने सयोग किया है मैं उनका धन्यवाद भी करता हूँ उनका अभारी भी हूँ कि अपने सब लोगों का उन्होंने ध्यान रखा है अभी भी जो मजदूरियां शेश बचे हैं बहुत लोग कटाई के काम के लिए आयोए हैं ऐसे कटाई के काम वाले सबी कटाई करने के बाद इन लोगों को सब का ध्यान रखा जायेगा जब भी कोई उचित अफसर आयेगा तो इनको इनके घरों में वापस बिजा जायेगा जब तक इनको यहां रहने के लिए कहा जाता है तब तक यहां रहें इनकी सब की विवस्था इनके घुजन की खाने की पिने की सब विवस्था हैं या उनको उचित रंग से की जाएंगी एक परिवार के तरह की जाएंगी हमारे ये अपने अंग हैं हमारे हरियाना के जैसे लोग होते हैं वैसे हमारे लिए ये भाई हैं भरातर भाव से हम लोग इनकी सेवा करेंगे किसी प्रकार की चिंता इनको नहीं करनी चाहिए ऐसा मैं इनको इस बात का विश्वास दिलाता हूं मित्रो हरियाना में जो कि हमको पता है कि हमारी आर्थिक सिती इस आर्थिक सिती का एक विशाय सब के सामने मैंने खुले रूप से रखा है आज मैं फिर उस बात को दुराता हूं कि हमको हरियाना में अपने खर्चे कम करने होंगे हम को अपनी आय किसे न की शुरूब में बढ़ानी होगी इस आय को बढ़ाने के लिए हमारे जो मंतरी गण है बाकी सब लोग है जैसे जैसे सुझाव आ रहे हैं उस हिसाब से उन सुझाव के उपर हम काम करेंगे लेकिन एक विशह मैंने जो तुड़ा संकेत किया था कि हम जो भरतियां है उन भरतियों में युनिवस्टिस के अंदर जहां आशक्ता नहीं हैं, वहीं नहीं करेंगे बाकी जगा आशक्ता जहां हैं, उनकी भरतियां चालू रहेंगे और प्रदेश में भी जो भरतियां हमने की हैं अगर हम पिछले 5-6 साल का इसाब लगाते हैं तो इन 5-5.30 साल के अंदर हमारी अभी तक साड़े 73,000 भरतियां ये हमारे स्टाफ सेलेक्शन कमिशन और हरियना पॉब्लिक सर्विश कमिशन के कालन से हुई हैं और अभी भी साड़े 12,000 ऐसी भरतियां हैं जिनकी परिक्शाय हो चुकी हैं रिजल्ट आना शेश है यदि रिजल्ट आया है तो उनकी कांसिलिंग करनी हैं सक्रीनिंग करनी हैं वो शेश है ये सब काम जो पाइप लाइन में हैं ये पूरे के पूरे होंगे इनको किसी को रो बुका नहीं है जो खाली पोस्ट है जितनी भी आवशकता है उनको सब को हमने किया है लेकिन अगर पिछले हमारे छे साल से पहले दस साल का इसाब में लगाता हूँ तो चाहे स्टाफ सेलेक्शन कमिशन है पब्लिक सर्विस कमिशन है दस साल के पूरे कारे काल में भी 60,000 भर ताहत वो दस साल का करेकाल और हमारा साड़े-पांच साल का करेकाल ये बराबर भरतियां कर चुके हैं आगे साड़े-चार साल भी जो बचाह समय उसके अंदर भर्पूर भरतियां की जाएंगी लेकिन वरतमाल समय ऐसा है जब social distancing है जब transport के साधन बंद है परिक्षाइं हम करा नहीं सकते हैं हमारे तो जो school के विद्यारती college के विद्यारती plus two के विद्यारती इनकी परिक्षाइं वो सब शेश हैं और इस एक विशेश प्रस्तिति के कारण से उनकी परिक्षाइं भी हम प्रसितियां ठीक होने के बाद ये सब काम निश्चित कराएंगे आप अपने घर पर बैठ करके जो ऐसे बंदू अपने किसी इंट्रिवो के लिए अपने किसी परिक्षा के लिए जॉब के लिए त्यारी करना चाहते हैं भरपूर समय हैं वो इसकी तैयारी करें और इसके का प्रकार का ये कोई कष्णाई नहीं आएगी मित्रों किसके समय ऐसा विशेश है इस समय विशेश में हम लोग सब लोग कुछ ना कुछ अपने बंधन अगर अपने उपर लगाएंगे तो मैं समझता हूं कि बहुत लाब मिलने वाला है मैं तो एक ही बात हरियाना सरकार की उसे कह सकता हूं कि जब मैंने अपने मित्रों से साथियों के सामने सब विशे रखे तो उन्होंने इसको बखो भी सहयोग करने का जो एक प्रकार से संकल दोराया जिसके कारण से मुझे बताते हुए आपको संतोश हो रहा है कि सभी 90 विधायक उसमें 13 मंत्री हैं 77 77 MLS हैं उन सब लोगों ने अपनी एक महिने की तनखा सेलरी ये पूरी की पूरी कोरोना रिफंड के अंदर ये डाल दी थी और नके बले इस एक महिने की सेलरी उन्होंने दी है बलके आगे एक साल अर्थात अप्रेल से लेके अगली मार्च 2021 तक पूरे एक वर्ष 30% सेलरी का अप इस क्रिशनरी कोटा है जो हम समय समय पर अपने हाथ में लेकर के खर्च करते हैं ऐसी राशी जो 100 क्रोड रुपे से उपर है उसमें से सब बंदूओं ने ये विचार किया कि हमको इस राशी को कम करना चाहिए तो मुझे ये बताते हुए संतोश हो रहा है कि कुल मिलाकर इसका एक परकार से बचत हो सके ये सब काम किये हैं सभी बोर्ड के कार्पोरिशन के जो चेर्मेन हैं उन्होंने भी एक महिने की अपनी जो सेलरी है वो कंटिबूट कर दी है एक्समेलेज उनकी पेंशन 42 एक्समेलेज हैं जिन्होंने अपनी पेंशन का कुछ ना कुछ हिस पूरि की पूरि अपनी पेंशन एक महिने की ये इस बाद करोना रिफंड में डाली है उनका भी मैं धन्यवाद करता हूं तो इस परकार से हमारे राजनितिक लोगों ने खुल बलाकर क्रोड़ों रुपे का क्रोड़ों रिफंड में या सरकारी धन के अंदर जो एक परकार स बचत कराई है उनका भी मैं बहुत धन्यवाद करता हूं आज कल हमको पता है कि मंडियों में प्रक्योर्मेंट चल रही है प्रक्योर्मेंट का समय ये भी किसान के लिए हमारे मजदूरों के लिए आरती के लिए ग्रामिन जन जीवन के लिए बहुत ही महत्पूर्ण ये ए 1200 मंडी और प्रचेश सेंटर्स के उपर ये कराया जा रहा है स्वभाविक है इतना विस्तार जोके वहां किसी प्रकार की विवस्ताएं नहीं थी नई विवस्ताएं बनानी थी प्रारंब के दो-तीन दिन कठनाई आना स्वभाविक था सहीओं से वर्शा बीच में आई ओले भी कई जगां पड़े उसके लिए भी हमको सब कुछ संबाल करके अपनी वस्ताएं ठीक करनी थी कुछ आड़तियों के साथ भी हमारा एक विवाद हुआ था बाद में उसको सुल्जा लिया गया और उस सारे विशय को ठीक करते हुए हमारी प्रक्यूरमेंट बहुत ठीक प्रकार से चल रही है अभी तक सर्सों कुल मिलाकर तीन लाख बीस जार मेट्रिक टन ये खरीदी जा चुकी है इसी प्रकार गयों तीस लाख से उपर मेट्रिक टन ये मंडियों में आ चुकी है सर्सों की पेमेंट प्रानब हो चुकी है 527 क्रोड रुपे की मेंड दी जा जो 47,000 किसानों को मिली है यहूं की यह जो पेमेंट है वो आज शुरू कर दी जाएगी आने वाले दो दिनों में जिन लोगों ने गहूं एक तीन दिन पहले बेची है उन सब को गहूं का पैसा यह मिल जाएगा और इस प्रकार से इस सारे विशे को सारे सुचारू ढंक से हम गाड़ी रुकती है रुकना के कोई भी कारण हो सकते हैं लेकिन जब उकसो शुरू किया जाता है तो जब शुरू करते हैं तो गाड़ी एक साथ एकदम नहीं दोड़ती है उसको प्रारम करने के लिए स्टार्ट करना पड़ता है स्टार्ट करने के बाद उसका पहला गेर दूसरा गेर तीसरा गेर गरारी में गरारी फसते चली जाती है गेर बढ़ते चले जाते हैं पहिए अपनी गती पकड़ते चले जाते हैं और जब सब पहिए गती पकड़ते हैं गाड़ी आगे बढ़ती है तो पांच में गेर तक गाड़ी फुल स्पीड में आती है हम भी थमी है ये बंद नहीं हुई है इस थमीवी जिंदगी को एक रुकिवी गाड़ी की तरह आगे जैसे चलाया जाता है वैसी हम चलाएंगे अब आज ये मान के चलें के जैसे 20 अपरेल को हमने अपने जो के कुछ आर्थी गतिविद्यों के खुलने का प्रबंद किया था उस सम समाप्त होगा तो लॉकडाउन रखते हुए भी जो इसमें छूट दी जायेगी उस छूट के साबसे हम आगे बढ़ेंगे और हम अपनी जिंदगी को पट्री पर ले करके आएंगे इसको हम ऐसा ना समझें कि एकदम ये बंद हो गया धीरे दरे चलेगा और पूरी हम अप अपनी जिंदगी को सुरक्षित रखना उसको ठीक डंग से आगे बढ़ाना चलाना और उसी का आनंद लेना ताके हम अपने जीवन को अपने आने वले पीड़ी को ठीक सुरक्षित डंग से एक अच्छा भईशय दें यही आपसे मेरा निवेदन है बहुत बहुत धन्यव बहुत बहुत अभाद